हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आर के और आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप गूगल ओपिनियन रिवॉर्ड के जो पैसे आपको मिलते हैं उनको कैसे आप अपने bank account में ट्रांसफ़र कर सकते हो, या फिर आपने प्ले स्टोर में कोई पैसे ऐड कर लिए हैं या फिर किसी वजह से आपके प्ले स्टोर पर पैसे पड़े हुए हैं उनको आप अपने bank account में लेना चाहते हो तो कैसे उनको भी अपने bank account में ट्रांसफ़र कर सकते हो, ये आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर अपना गूगल ओपिनियन रिवॉर्ड जो हमारी ऐप है उसको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए 300 के आसपास मेरे पैसे पड़े हुए हैं गूगल ओपिनियन रिवॉर्ड ऐप पर, यानी प्ले स्टोर पर, ठीक है। इन थ्री थ्री हंड्रेड को हम ट्रांसफ़र करेंगे अपने bank account में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक ऐप का इस्तेमाल करेंगे गूगल ओपिनियन रिवॉर्ड के जो पैसे हैं उनको ट्रांसफ़र करने के लिए। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर से हम एक ऐप को डाउनलोड करेंगे। इंटरनेट ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर आपको टास्की बस इतना टाइप करना है, टास्की, और सर्च कर देना है। वैसे लिंक आपका इसका डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा इस ऐप का, वहाँ पर से जाके भी आप इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। और इससे मैंने बहुत बार पैसे ट्रांसफ़र किए हैं अपने अकाउंट में, तो ये आ, आप कह सकते हो भरोसेमंद ऐप है। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। पहली बार जब आप इस ऐप पर आओगे तो यहाँ पर आपको अकाउंट बनाना होगा। तो यहाँ पर अगर आपका अकाउंट नहीं है तो नीचे की साइड में लिखा है क्रिएट एन अकाउंट, यहाँ पर क्लिक करना होगा। और यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर कंट्री ऑटोमेटिकली लेगा। अगर आप इंडिया से हो तो इंडिया पहले ही लगा मिलेगा, नहीं तो आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हो, कुछ और यहाँ पर लगा हुआ है। उसके बाद अपना नेम, उसके बाद अपना ईमेल एड्रेस और एक मोबाइल नंबर, जिस भी मोबाइल नंबर से आपका कनेक्टेड है, जिस मोबाइल अगर आप Paytm पे लेना चाहते हो तो वो Paytm नंबर आप यहाँ से पहले से ही डाल सकते हो। और कोई भी एक पासवर्ड रख लेना आठ नंबर का, ठीक है, एट नंबर्स होना चाहिए, जिसमें एक ए बी सी डी का एक कैपिटल लेटर ले लेना आप और एक स्पेशल कैरेक्टर ले सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको साइन अप कर लेना है। तो मेरा अकाउंट यहाँ पर पहले से ही बना हुआ है तो मैं डायरेक्ट यहाँ पर इस पर लॉगिन कर लेता हूँ अपना ईमेल एड्रेस डाल के। तो जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन करोगे तो यहाँ पर इस तरह का ऐप आपकी ओपन हो जाएगी। यहाँ पर सबसे पहले आपसे पूछेगा कि आपको कितने पैसे यहाँ पर कन्वर्ट करने हैं, तो वो पैसे आप जितने भी आपको कन्वर्ट करने हैं उन पे आपको सिलेक्ट कर देना है। और एक बार मैं आपको हिस्ट्री दिखा देता हूँ। अगर मैं हिस्ट्री पे जाऊँ तो देखिए यहाँ पर मैंने 300 यहाँ पर कन्वर्ट किए थे, 120, 30, 12। यहाँ पर ये हिस्ट्री मेरी दिखा रही है कि यहाँ से मैं पहले से भी पहले भी यहाँ से परचेज़ कर चुका हूँ, मतलब यहाँ से पैसे कन्वर्ट कर चुका हूँ। तो यहाँ पे नीचे की साइड में परचेज़ का ऑप्शन रहता है, यहाँ पर क्लिक करिए और यहाँ पर बैलेंस जो भी आप कन्वर्ट करना चाहते हो, आपके जितने भी पैसे पड़े हुए हैं उतने आप पैसे यहाँ से सिलेक्ट करिए। जैसे जैसे मान लीजिए 200 आपके पड़े हुए हैं तो 200 यहाँ से सिलेक्ट करिए। जैसे ही हमने 200 पे क्लिक किया तो यहाँ पर नीचे की साइड में गूगल प्ले बैलेंस का ऑप्शन मिल जाएगा और नीचे की साइड में बाय का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा। बाय पे क्लिक करेंगे। बाय पे जैसे ही क्लिक करोगे तो वेरिफिकेशन के लिए जो आपका ईमेल एड्रेस है, जिस प्ले स्टोर पर आपके पैसे पड़े हुए हैं, वो ईमेल एड्रेस आपका लगा होगा। उस ईमेल एड्रेस का पासवर्ड यहाँ पर आपसे मांगेगा तो वो पासवर्ड यहाँ पर डाल देना। तो यहाँ पर मैं इसका पासवर्ड डाल देता हूँ। पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर वेरीफाई पे क्लिक करेंगे।
वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल होने के लिए यहाँ पर ये पूछ रहा है यस या नो। एक बार यस ऑलवेज पे क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे। जैसे ही हमने पेमेंट यहाँ पर सक्सेसफुल कर दी तो यहाँ पर हमें एक टोकन मिल गया है और उस टोकन को अब हम कन्वर्ट करेंगे पैसों में। तो यहाँ पर कन्वर्ट टोकन का ऑप्शन मिल जाएगा, ये हमें टोकन मिल गया है। बाई चांस से ये यहाँ से इस पेज से हट जाते हो तो यहाँ पर मान लीजिए गलती से आपका बैक हो जाता है, कहीं और पे पहुँच जाते हो इसी पेज पे वापस, तो आपको सिंपली यहाँ पर हिस्ट्री का ऑप्शन रहता है। हिस्ट्री पे जैसे ही क्लिक करोगे, हिस्ट्री पे क्लिक करोगे तो जो आपको टोकन मिला होगा वो टोकन आपको सबसे ऊपर देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर कन्वर्ट नाउ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको दिखा देगा कि आपने 200 यहाँ पर 200 का टोकन लिया है और उसमें एक सौ बीस रुपये आपको मिलेंगे आपके bank account में, लेकिन अभी नहीं मिलेंगे। यहाँ पर अभी कन्वर्ट करने का ऑप्शन आपको दिया गया है, कन्वर्ट ऊपर लिखा हुआ मिलेगा आपको, यहाँ पर बस आपको कन्वर्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आप किस में लेना चाहते हो, Paytm में लेना चाहते हो, Paytm की यूपीआई पे लेना चाहते हो, अमेज़ॉन यूपीआई पे लेना चाहते हो, या अदर कोई यूपीआई एड्रेस है आपके पास तो उस पे लेना चाहते हो, वो आपको अब बताना पड़ेगा। उसके अलावा यहाँ पर लोकल bank account का भी ऑप्शन आपको मिलता है, तो इस पर अगर आप क्लिक करते हो तो bank account का नाम, ब्रांच, आईएफएससी कोड डाल के वगैरह भी आप उस पर ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर गूगल प्ले यूपीआई पे मान लीजिए मैं लेना चाहता हूँ तो इस पर मैं क्लिक करूँगा और अपना गूगल पे यूपीआई का जो भी मोबाइल नंबर हमारा ऐड होगा गूगल पे पे, वो नंबर यहाँ पर डाल के और पे आउट पे क्लिक कर देंगे। तो मेरा पहले से ही यहाँ पर लगा हुआ है नीचे की साइड में, तो यहाँ पर रिपीट पे उसी पे कंफर्म के क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमारी हिस्ट्री पे अगर वापस से जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए प्रोसेसिंग पे लग गया है और यहाँ पर डेट भी दे जा, दे दी जाती है कि कब तक आपका प्रोसेस हो जाएगा जो आपका पेमेंट है। यहाँ पर 28 नवंबर दिखा रहा है, यानी करीब करीब 10 दिन दिखा रहा है, 10-12 दिन। लेकिन यहाँ पर क्या है कि कभी-कभी बारह, दस बारह दिन के से ज़्यादा भी लग जाते हैं, 15-16 दिन भी लग जाते हैं, तो आपका, आपको 2-3 दिन एक्स्ट्रा भी वेट करना पड़ सकता है। लेकिन हाँ, आपको पेमेंट ज़रूर मिल जाएगा क्योंकि इसको मैं बहुत बार इस्तेमाल कर चुका हूँ। और इसके अलावा यहाँ पर देखिए एक ईमेल भी आ गया है हमारे पास। यहाँ पर अगर मैं ईमेल एड्रेस पे जाऊँ तो यहाँ पर जो हमें टोकन मिला था इसकी रिसिप्ट भी मिल गई है। 200 का पेमेंट हमने किया था टास्की पे, ये इसकी रसीद भी हमारे पास आ गई है और नीचे के साइड में बिल वगैरह सारा आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसकी पेमेंट हमें मिल गई चुकी है और ये हमारा प्रोसेस होके जल्दी हमें 28 नवंबर तक ये पेमेंट हमें मिल जाएगा। तो इस तरह से आप टास्की ऐप से अपने पैसे जो हैं उनको कन्वर्ट करके अपने अकाउंट में, किसी भी अकाउंट में ले सकते हो, वॉलेट या अकाउंट में, जैसा भी आप चाहो। अगर कुछ पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।